सीडब्ल्यूसी यानी बाल कल्याण समिति करनाल की ओर से बच्चों के उत्थान के लिए समय समय पर कार्यक्रम चलाए जाते हैं, जिसमें छोटे छोटे बच्चों को बाल मजदूरी एवं भीख मांगने से रोकने व अन्य उत्पीड़न के मामलों में सीडब्ल्यूसी अपना दखल देकर उनकी सहायता करती है। इसी कड़ी में एक 10 वर्षीय बच्चे को उनके परिजनों से मिलाने में अहम भूमिका निभाई गई है। सीडब्ल्यूसी के चेयरमैन उमेश चानना ने Samachar Express को दी जानकारी में बताया कि एक 10 वर्षीय बच्चा घर से भाग गया था, जिसको सीडब्ल्यूसी की सहायता से करनाल में बरामद किया गया। उन्होंने बताया कि यह बच्चा घर वालों द्वारा मारपीट करने व धमकाने के चलते घर से भाग गया था, जिसको सीडब्ल्यूसी व मानव तस्कर विरोधी पुलिस दस्ते की टीम द्वारा करनाल से पकड़कर उनके परिजनों को सकुशल सौंपा गया। सीडब्ल्यूसी के चेयरमैन उमेश चानना ने अभिभावकों से आह्वान करते हुए कहा कि वह अपने बच्चों की देखरेख ठीक से करें और उनमें अच्छे संस्कार पैदा करें, ताकि इस तरह की घटनाओं से बचा जा सके। करनाल से तरुण मदान की रिपोर्ट।
ਇਹੋ ਜੀ ਤੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਜ਼ਰੂਰ ਖਿੰਚਵਾ ਦਿਓ यार।
क्या कहना चाहेंगे, क्या मामला है?
हाँ जी सर, बताइए क्या मामला है?
ऐसा है जी, ये बच्चा कल रात को मिला था हमें, अ, सेक्टर चार पुलिस चौकी ने इसे पेश किया और इसको रात को हमने, अ, श्रद्धानंद आश्रम में रखा। क्राइम ब्रांच और सेक्टर चार पुलिस के सहयोग से एक रात के अंदर अंदर इसके दादी को ढूंढ निकाला गया और दादी को सूचना दे दी गई कि आपका बच्चा हमारे पास है और सुबह सुबह इसकी दादी यहाँ आ गई। ये बच्चा सिवा का रहने वाला है जी। सिवा से ये लिफ्ट लेता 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 करनाल पहुँच गया था। किसी वजह से बच्चे घर में कोई भी बात से नाराज़ हो जाते हैं और आगे चल पड़ते हैं। मेरे पेरेंट्स से यही प्रार्थना है कि थोड़ा सा बच्चों को इस कोरोना काल में अपने साथ रखें ताकि बच्चे कहीं जाकर किसी संकट में ना पड़ें।
सर बच्चे की कितनी आयु है?
ये कहाँ का रहने वाला है?
बच्चे की आयु तकरीबन दस साल है जी।
ये कहाँ पीछे से कहाँ से रहने वाला है?
ये पीछे से उत्तराखंड के हैं और सिवा में मजदूरी करते हैं।
सर काउंसलिंग के दौरान बच्चे ने क्या कारण बताया कि घर से निकलने का?
बच्चे ने वैसे ही कहा कि दादी ने गुस्सा किया था तो मैं बाहर निकल आया।
और सर अ, सेक्टर चार से बच्चे, अ, सेक्टर चार की पुलिस ने और एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट की टीम ने संयुक्त रूप से प्रयास करके बच्चे को एक रात के अंदर डिटेन कर दिया। सर इनको इन्फॉर्मेशन कैसे और कहाँ से मिली?
जी जी जी। ऐसा है जी, सेक्टर चार के लोग कोई, आ, मुझे जो लक्ष्मण सिंह एएसआई थे उन्होंने बताया कि हम लोग वहाँ जा रहे थे तो सेक्टर चार पुलिस चौकी को इन्फॉर्म किया गया कि नमस्ते चौक पे एक बच्चा खड़ा है। वो तुरंत वहाँ पहुँचे और उन्होंने बच्चे को रेस्क्यू किया। उन्होंने उसके बाद क्राइम ब्रांच में फ़ोन किया और एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग की जो करनाल की टीम है वो साधुवाद के पात्र हैं। उन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से करनाल पुलिस ने इस बच्चे को ढूंढ के निकाला, इसके बच्चे के पेरेंट्स को ढूंढ के निकाला।
आगामी इन बच्चों को उसके दादी को सौंप रहे हैं।
आ गए जी फिर?
हाँ जी, वो आ गए हैं, पेरेंट्स आ गए हैं, पेरेंट्स को सौंप रहे हैं। क्राइम ब्रांच से।
अब सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
बस हो गया सर, एक ही
आपको बच्चा कहाँ से मिला था, कैसे आप, आपको इन्फॉर्मेशन कैसे मिली थी?
ये हमें तो श्रद्धानंद से पता चला था भाई बच्चा यहाँ रात को रेस्क्यू किया गया है। इसी के उस इसी दौरान हमने इसकी दादी के इनके वहाँ से एड्रेस ढूंढ निकाला और यहाँ बुला के उनको भी उनके हवाले किया जा रहा है बच्चे को। आगे उनका सौंप रहे हैं बच्चे को जो उसके दादी दादी को सौंप दे रहे हैं जी।
सर चाइल्ड लाइन से हमारे पास फ़ोन आया था भी एक बच्चा ऐसे ऐसे चार सेक्टर में मिला है और वो सिवा का बता रहा है। हमारे पास फ़ोन आने के बाद हमें बच्चे की काउंसलिंग करने के बाद इसके सिस्टर से और इसकी दादी से संपर्क किया तो इसका इसने कारण बताया जी दादी ने थोड़ा सा डांट दिया था और वो अपने घर से निकल के यहाँ पे आ गया था। उसके बाद सीडब्ल्यूसी के माध्यम से अब इसके परिवार को सौंप दिया जाएगा। बस।
हाँ जी माता जी इधर आओ।
ये ये देखिए, मैं आपको बता दूं कि इस समय मैं इस समय मैं मौजूद हूँ।
आपको कैसा कैसा लग रहा है? आपका बच्चा एक बार घर से निकल गया था तो जैसे ही पुलिस की मदद से और सीडब्ल्यूसी की मदद से मिल गया, क्या कहना चाहेंगे?
जी हमारा बच्चा हमें मिल गया बस।
तो कैसा कैसा लग रहा है अब आपको मिल गया, जल्दी मिल गया बच्चा आप
हाँ।
तो तो क्या क्या कारण रहे हैं, क्यों निकला है घर से ये?
जी। ऐसे बच्चों बच्चों में लड़ाई हो गई थी।
अच्छा।
दोस्तों, मैं इस समय मौजूद हूँ सीडब्ल्यूसी कार्यालय में। आपको बता दूं कि इस, इस करनाल की विभिन्न यूनिटों के माध्यम सेक्टर चार पुलिस पुलिस की टीम, इसके अलावा एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट के माध्यम से एक ही रात के अंदर एक बच्चा जो कि सिवा से चला था, कारण बताया जा रहा है कि उसको उसकी दादी ने डांटा था, अपनी डांट दादी की डांट के डर से वह घर से निकल पड़ा और सेक्टर चार नमस्ते सेक्टर चार के नज़दीक नमस्ते चौक पर खड़ा था। वहाँ किसी पुलिस पुलिसकर्मी ने वहाँ पर देखा, सेक्टर चार पुलिस चौकी को इन्फॉर्म किया गया। उसके बाद आगामी कार्रवाई एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट ने की। सीडब्ल्यूसी की मेहनत इसमें रंग लाई है और एक ही बच्चा, एक ही रात के अंदर बच्चा जो कि अभी नाबालिग बच्चा है, वह एक ही रात में उसके परिजनों को सौंप दिया गया है। मैं Tarun Mada, senior camera person Sunny Chaudhary, Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.